Hello dear students, welcome to our seventh class. ये आपकी हिंदी की बुक जिसका नेम है हिंदी सुरभि। इसका चैप्टर नंबर थ्री यानी कि पार्ट थ्री, बातचीत एक कला। मैंने आपको समझा दिया था, ये पूरा पार्ट मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया था और मुझे उम्मीद है कि आपको भी ये समझ में आ गया होगा। और इसमें से आज मैं आपको कुछ करवाने वाली हूँ, यानी कि इसके शब्दार्थ तो मैं आपको पहले ही दे चुकी हूँ, जो आपने लिख लिए होंगे प्लस आपने याद भी कर लिए होंगे, ऐसा मुझे लगता है। अगर आपने नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप कर लीजिएगा, ये आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो इसमें जो ये चैप्टर है ये एक्चुअल में आपके पूरी लाइफ के लिए यूज़फुल है, यानी आपके हमेशा के लिए काम आने वाला है। ये सिर्फ आपकी सेवन्थ क्लास के लिए नहीं है। मैं तो चाहूँगी कि हर क्लास का बच्चा पढ़े, और चाहे वो कॉलेज में है, चाहे वो ट्वेल्थ क्लास में है, चाहे वो एट्थ क्लास में हो, चाहे वो किसी भी क्लास में है बच्चा, तो ये वाला चैप्टर हर किसी की बुक में होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस बुक में से ये चैप्टर आपको पढ़ने के बाद समझ में आएगा कि आपको लोगों से बातचीत कैसे करनी चाहिए, क्या तरीका होना चाहिए बातचीत का, क्या कम करना चाहिए, क्या ज़्यादा करना चाहिए, क्या बातें इंपॉर्टेंस रखनी चाहिए और किस बातों को इग्नोर करना चाहिए, वो इसमें बताया गया है। तो आज आपका जो होमवर्क है वो सबसे पहले तो ये है कि आप इस चैप्टर को पूरा अच्छे से पढ़ेंगे, यानी कि अगर आपके पास बुक है तो आप बुक से डायरेक्ट पढ़ेंगे, अगर आपके पास बुक नहीं है तो इसका स्क्रीनशॉट लेके आप इसको पढ़ेंगे। और उसके बाद पढ़ने के बाद आपको एक काम करना है, अपनी जो कॉपी है हिंदी की जिसमें आपने कठिन शब्दार्थ लिखे हैं, उसमें आपको क्या करना है कि इन चैप्टर को पढ़ते पढ़ते आपको पेन से या पेंसिल से, मेरे ख्याल से तो आपको पेंसिल यूज़ करनी चाहिए, तो पेंसिल से आपको ऐसी बातें नोट करनी है, ऐसी बातें अंडरलाइन करनी है जो आपके बातचीत के तरीके लिए के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, यानी ऐसी बातें जिनको आपको हमेशा याद रखना चाहिए, जो आपके बातचीत में काम आने वाली है, तो उन बातों को अंडरलाइन करें। और फिर आपका एक प्रश्न बनेगा, आप खुद बनाएंगे इस प्रश्न को। अगर मैं क्लास में होती तो ये प्रश्न ज़रूर बनाती, इसलिए मैं अभी भी बना रही हूँ। आप एक क्वेश्चन बनाएंगे कि हमें बातचीत करते वक्त किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। क्या क्वेश्चन बनेगा बेटा? हमें बातचीत करते वक्त किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, और फिर उसका आंसर आप लिखेंगे जो भी आपने उसके अंदर अंडरलाइन किया है वो। अब ये मैं नहीं बताऊंगी कि आपको कौन कौन से चीज़ को अंडरलाइन करना है। अंडरलाइन आपको वही चीज़ें करनी है जो आपको बातचीत करते वक्त ध्यान में रखनी है, यानी कि आ, कम बोले, जो बोले अच्छा बोले, आ, जो बोले मीठा बोले, सबके साथ तालमेल बिठाए, और जैसे हंसते हंसाते ज़्यादा बातें करते हुए नाचे ना, इधर से उधर ना आंखें मटकाए, ऐसा ना हो कि आप किसी से बात कर रहे हैं जेब में से कंघा निकाल के आप बाल बनाने लग जाए, या फिर कोई आपसे बात कर रहा है तो आप नीचे देखिए, इधर उधर देखिए। तो ये सारी चीज़ें इस चैप्टर में थी, जो अगर आपने इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ लिया हो तो अच्छी बात है, नहीं पढ़ा है तो अभी भी कोई देर नहीं हुई है, आप इसको पढ़ें और फिर उन चीज़ों को नोट करें अपनी हिंदी की नोटबुक में। और इसका प्रश्न मैं आपको फिर से बता रही हूँ एक बार, बातचीत करते वक्त ध्यान रखने वाली बातें कौन कौन सी हैं? ये है प्रश्न और इसका आंसर आपको ढूंढ के इसमें लिखेंगे। ओके, तो आपका आज का होमवर्क यही है जो आपको अच्छे से करना है। Thank you.